Harivansh Puran जी का स्वाध्याय हम सभी कर रहे हैं, आचार्य जिनसेन जी द्वारा विरचित। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदाद्यो Jain धर्मोस्तु मंगलम। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयिर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोए सवसाहुणम। पंच परमेष्ठी भगवान की जय। अगले 45 मिनट के लिए सभी प्रकार के पापों का त्याग करके सभी नौ बार नमस्कार मंत्र पढ़ लें।
और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत ही कंफर्टेबल है।
हम्म। तो हमारा before we start where we left, Bhumika ji ने एक क्वेश्चन पूछा था, या रुक्मणी आंटी ने, सॉरी हाँ रुक्मणी आंटी ने पूछा था कि श्री कृष्ण ने ऐसा क्या किया था कि उन्होंने निदान कर लिया है ना, निदान क्यों किया? तो अभी जो हमने पढ़ा उसमें बहुत ज्यादा डिटेल्स तो हमें नहीं मिली। ये जरूर है कि जब वो निर्नामक नाम की पर्याय में थे, एक राजा का पुत्र थे, और उनकी जो माता थी वो उनसे अच्छा बिहेव नहीं करती थी, है ना, क्योंकि उनकी माता जो थी पूर्व भव में सर्प सर्पनी थी, जिसको कि निर्नामक के पूर्व भव के जीव ने गाड़ी जैसे जा रहे थे और उस गाड़ी को चढ़ा दिया था उस सर्पणी के ऊपर, तो उसके कारण उनकी माता को द्वेष रहता है निर्नामक नाम के अपने पुत्र से। वही निर्नामक आगे चलकर बहुत दीक्षा ले लेते हैं, मुनि दीक्षा ले लेते हैं, और उस खूब जैसा कहते हैं ना कि बहुत अच्छा अच्छी तपस्या करते हैं, लेकिन मनी मन आ, मैं बहुत बलशाली राजा बनूं ऐसा आ, ऐसा निदान कर लेते हैं। हम्म, कोई नहीं, शुभांगी जी आप जा सकते हैं, that's fine, ठीक है। तो इस तरह का उन्होंने निदान कर लिया था, तो यही बस इतना ही बताया है और इससे ज्यादा जानकारी अपने को नहीं मिली है, ठीक है।
ओके, जय Jinendra Charu, thank you so much.
No problem aunty, चलिए ठीक। तो अभी हम क्या पढ़ रहे थे यहाँ पर कि किस तरह से पिछली कल की हमने जो क्लास थी उसमें ये देखा था कि प्रद्युम्न कुमार का चरित्र मेनली देखा था कि उसको पता चल जाता है कि उसके असली माता पिता कृष्ण और रुक्मणी हैं। नारद जी उसको लेकर आते हैं, और क्योंकि प्रद्युम्न के पास बहुत सारी विद्याएं हो चुकी हैं, एक विद्याधर ने उनको पाल पोस कर बड़ा किया था, तो विद्या विद्यार्थ पर्वत पर ये बहुत कॉमन सा है कि वहां पर विद्याएं हासिल करना।
तपस्या के द्वारा इजी है, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी थी कि उनके पास काफी विद्याएं हैं, रूपिणी, रूप परिवर्तित कर लेने वाली विद्या, सेना बना लेने वाली विद्या, तो इस तरह की विद्याएं यूज करके और उन्होंने जो दुर्योधन की पुत्री है उसको भी पा लिया, है ना, उसको अपनी पत्नी बना लिया। और अब वो वहां पर पहुंच रहे हैं, मतलब अभी बनाया नहीं है, उसको लेकर, और भानु कुमार उन्हें मिलता है जिसके साथ की उदधि कुमार का विवाह होना निश्चित हुआ। सबको ये था कि जो भानु कुमार है वो बड़े हैं, जबकि प्रद्युम्न बड़े थे, ठीक है ना। तो उदधि कुमार को लेकर प्रद्युम्न पहुंचे वहां पर और उन्होंने एक तरह से बहुत नटखट टाइप की प्रवृत्ति दिखाई है उनकी, प्रद्युम्न जी की। तो बहुत उन्होंने जाकर फिर भानु कुमार को भी परेशान किया और अभी आगे देखेंगे और क्या-क्या करते हैं, ठीक है ना। इस प्रकार अपनी माया से उन सब लोगों को तंग कर वह वृद्ध रूपधारी प्रद्युम्न उस घोड़े पर स्वयं चढ़ गया और अपना कौशल दिखाता हुआ चला गया। क्या किया, भानु कुमार के सामने एक वृद्ध के रूप में आए। हाँ नंदा जी, आपने हाथ रेज किया,
बस आपकी बात से ये कंक्लूजन निकला कि कृष्ण और दुर्योधन समधी थे।
करेक्ट, बिल्कुल सही है।
ओह
<laughs> सही,
कहीं और नहीं पढ़ा, पहले नहीं पढ़ा ये।
अच्छा हाँ ये सही बात है, हमने भी नया ही पढ़ा ये इसमें, वेरी नाइस। हम्म ठीक है, तो क्या कर रहे थे वो, घोड़े पर आए और वृद्ध का रूप कि मुझसे तो चढ़ा नहीं जाता ऐसा करके, है ना। और बाद में जब लोगों ने कहा कि तुम मुझे, उनसे कहा लोगों से कि तुम मुझे बिठा दो, तो अपना शरीर भारी कर लिया। अब वो बैठा नहीं पा रहे थे, है ना, तो तंग करने लगे बेसिकली, और फिर खुद ही चढ़ गए, एज अ वृद्ध भी खुद ही चढ़ गए और चले गए। तदनंतर उसने मायामयी वानरों और मायामयी घोड़ों से सत्यभामा का उपवन उजाड़ डाला तथा माया से उसकी बड़ी भारी वापिका सुखा दी। नगर के द्वार पर राजा श्री कृष्ण आ रहे थे। उन्हें देख उसने मायामयी मक्खियों और डांस मच्छरों को इतनी अधिक संख्या में छोड़ा कि उनका आगे बढ़ना कठिन हो गया और हाथ हिलाते हुए उनसे लौटते ही बना। तदनंतर वह गधे और मेढ़े की र, के रथ पर सवार हो नगर में चिरकाल तक क्रीड़ा करता रहा। तो एक तरह से मतलब फन लविंग टाइप का पर्सन दिखाया है। इस प्रकार नाना तरह की क्रीड़ाओं से वन नगरवासियों को मोहित कर उसने बड़ी प्रसन्नता से अपने बाबा बाबा मतलब ग्रैंडफादर वसुदेव के साथ मेष युद्ध से क्रीड़ा की। मेष युद्ध मतलब बकरे वाले युद्ध से क्रीड़ा की।
तदनंतर सत्यभामा के महल में पहुँचा। वहाँ ब्राह्मणों का भोज होने वाला था। सो प्रद्युम्न एक ब्राह्मण का रूप रख उस सबसे आगे के आसन पर जा बैठा। एक अपरिचित ब्राह्मण को आगे बैठा देख सब ब्राह्मण कुपित हो गए। तब लगे हुए आसनों से उसने उन ब्राह्मणों को खूब तंग किया। तत्पश्चात उस विप्र विप्र भोज में जितना भोजन बना था वह सब प्रद्युम्न ने खा लिया। जब कुछ भी न बचा तो सत्यभामा को कृपण बताकर खाए हुए भोजन को वमन द्वारा वहीं उगलकर वह वहाँ से बाहर चला गया। अब वह छुल्लक का वेश रख माता रुक्मणी के महल में गया। वहाँ उसने माता रुक्मणी के द्वारा दिए लड्डू खाए। उसी समय सत्यभामा का आज्ञाकारी नाई रुक्मणी के सिर के बाल के बाल लेने के लिए उसके घर आया। सो प्रद्युम्न ने सब समाचार जान उसका खूब तिरस्कार किया। सत्यभामा की शिकायत सुन बलदेव रुक्मणी के महल पर आने को उद्यत हुए तो प्रद्युम्न एक ब्राह्मण का रूप रख द्वार पर पैर फैलाकर पड़ा रहा। बलदेव ने उसे दूर हटाने के लिए कहा, पर वह टस से मस नहीं हुआ और कहने लगा कि आज सत्यभामा के घर बहुत भोजन कर आया हूँ, हमसे उठते नहीं बनता। कुपित तो बलदेव ने उसकी टांग खींच पकड़कर खींचना चाहा, पर उसने विद्या बल से टांग को इतना मज़बूत कर लिया कि वे खींचते खींचते ही तंग आ गए। इस प्रकार नाना विद्याओं में कुशल प्रद्युम्न अपनी इच्छा अनुसार लोगों को आश्चर्य उत्पन्न करता हुआ चिरकाल तक क्रीड़ा करता रहा। ठीक है तो जैसे बाल कृष्ण की लीलाएँ थी ना, उसी टाइप का प्रद्युम्न का भी है है ना? उसी समय प्रद्युम्न के आने के जो चिन्ह पहले नारद ने कहे थे, वे माता रुक्मणी को प्रत्यक्ष दिखने लगे और उसके स्तन रूपी कलशों से अत्यधिक दूध झरने लगा, है ना? अगर आप सबको याद हो ना कि नारद जी ने बता दिया था रुक्मणी को कि तुम कैसे पहचानोगे कि तुम्हारा पुत्र वापिस आ गया तो तुम्हारी वापिकाओं में जल भर जाएगा, है ना? और भी बहुत से जैसे गूँगे हैं तो वो बोलने लग जाएँगे, तब तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारा पुत्र वापिस आ गया। ठीक तो उसने वो नोटिस किया। अत्यंत आश्चर्य में पड़कर वह विचार करने लगी कि कहीं सोलह वर्ष व्यतीत होने के बाद मेरा पुत्र ही तो रूप बदल कर नहीं आ गया। उसी क्षण प्रद्युम्न ने भी अपने असली रूप में प्रकट हो पुत्र का स्नेह प्रकट कर माता को प्रणाम किया। पुत्र को देखते ही रुक्मणी आनंद से भर गई। उसके नेत्र हर्ष के आंसुओं से व्याप्त हो गए और वह नम्रीभूत पुत्र का आलिंगन कर चिर संचित दुख को आंसुओं के द्वारा तत्काल छोड़ने लगी। पुत्र के दर्शन रूपी अमृत से सींची हुई रुक्मणी के शरीर में प्रत्येक रोमकूप से रोमांच निकल आए थे। उनसे ऐसा जान पड़ता था मानो पुत्र का स्नेह ही फूट फूट कर प्रकट हो रहा हो।
तदनंतर जब माता और पुत्र परस्पर कुशल समाचार पूछ चुके, तब माता ने चित्त के लिए अत्यधिक संतोष प्रदान करने वाले पुत्र से कहा कि हे पुत्र, वह कनक माला धन्य है। कनक माला कौन? वह विद्याधरी जो काल संवर की पत्नी थी, है ना? वह कनक माला धन्य है जिसने तेरी बाल्यावस्था की बाल क्रीड़ाओं को देखने रूप पुत्र जन्म के फल का उपभोग किया, कि वो तेरे बचपन के रूप को देख पाई, है ना? माता के इतना कहते ही नेत्रों को आनंद प्रदान करने वाले प्रद्युम्न ने नमस्कार कर कहा कि हे माता, मैं यहाँ ही अपनी बाल चेष्टाएँ दिखलाता हूँ। देख, तदनंतर वह उसी क्षण एक दिन का बालक बन गया और नेत्र रूपी नील कमल को फुला फुला कर हाथ का अंगूठा चूसने लगा। कुछ देर बाद वह माता के स्तन का चूचक मुँह में दबाकर दूध पीने लगा और चित्त लेटकर माता के कर कम पल्लवों को सुख उपजाने लगा। फिर छाती के बल सरकने लगा। पुनः उठने का प्रयत्न करता, परंतु फिर नीचे गिर पड़ता। तदनंतर माता की हाथ की उंगली पकड़कर मणि में फर्श पर चलने लगा। तदनंतर धूली में खेलता खेलता आकर माता के कंठ से लिपटकर उसे सुख उपजाने लगा और कभी माता के मुख की ओर नेत्र लगाकर मुस्कुराता हुआ तोतली बोली बोलने लगा। इस प्रकार मनोहर बाल क्रीड़ाओं से माता का मनोरथ पूर्ण कर वह अपने असली रूप में आ गया और नमस्कार कर बोला कि मैं तुझे आकाश के लिए चलता हूँ। मैं तुझे आकाश में लिए चलता हूँ। तदनंतर वह दोनों भुजाओं से शीघ्र ही रुक्मणी को ऊपर उठाकर आकाश में खड़ा हो कहने लगा कि समस्त यादव राजा सुने, मैं तुम लोगों के देखते देखते लक्ष्मी की भांति सुंदर श्री कृष्ण की प्रिया रुक्मणी को हर कर ले जा रहा हूँ। हे यादवों, शक्ति हो तो उसकी रक्षा करो। इस प्रकार कहकर तथा शंख फूक कर उसने रुक्मणी को तो विमान में नारद और उदुदी कुमार के पास बैठा दिया और स्वयं युद्ध के लिए आकाश में आ खड़ा हुआ। तदनंतर चतुरंग सेनाओं से सहित और पाँचों प्रकार के शस्त्र चलाने में निपुण यादव राजा युद्ध के लिए तैयार हो नगरी से बाहर निकले। प्रद्युम्न विद्या बल से यादवों की सब सेना को मोहित कर आकाश में स्थित कृष्ण के साथ के साथ चिरकाल तक युद्ध करता रहा। अंत में प्रद्युम्न ने जब कृष्ण के अस्त्र कौशल को निष्फल कर दिया, तब प्रौढ़ दृष्टि को धारण करने वाले दोनों वीर अपनी बड़ी बड़ी भुजाओं से युद्ध करने के लिए उद्यत हो गए। हम्म। उसी समय रुक्मणी के द्वारा प्रेरित नारद ने आकाश में शीघ्र ही आकर पिता पुत्र का संबंध बतला दोनों वीरों को युद्ध करने से रोका।
तदनंतर नम्रीभूत पुत्र का आलिंगन कर श्री कृष्ण परम हर्ष को प्राप्त हुए और हर्ष के आंसुओं से नेत्र को व्याप्त करते हुए उसे आशीर्वाद देने लगे। तत्पश्चात माया से सुलाई हुई सेना को विद्या से उठाकर प्रद्युम्न ने संतुष्ट हो बंधुजनों के साथ साथ नगरी में प्रवेश किया। जिन्हें पुत्र की प्राप्ति हुई थी, ऐसी पुत्र वत्सला रानी रुक्मणी और जाम्बवती ने उस समय हर्ष से बहुत उत्सव कराया। तदनंतर मान्य प्रद्युम्न कुमार अन्य स्त्रियों को लज्जा उत्पन्न कराने करने वाली उत्तमोत्तम मान्य कन्याओं के साथ उत्तम विवाह मंगल को प्राप्त हुआ। गौतम स्वामी कहते हैं कि स्वर्ण की देदीप्यमान माला से युक्त रानी कनक माला ने अपने पति काल संवर विद्याधर के साथ विवाह के समय आकर जिसके विवाह रूप कल्याण को देखा था एवं जिनेन्द्र भगवान के उत्कृष्ट शासन के प्रभाव से जिससे वह बहुत भारी सुख की प्राप्ति हुई थी, ऐसा प्रद्युम्न कुमार, उदधि कुमारी आदि कन्याओं को विधि पूर्वक विवाह कर उनका उपभोग करने लगा। इस प्रकार यहाँ पर सैतालीसवां सर्ग समाप्त हुआ। ठीक, कंटिन्यू रखे। किसी को कुछ पूछना है यहाँ तक?
कृष्ण भगवान आए उसको मिला ऐसा कुछ नहीं आया नहीं?
सॉरी आंटी, क्या कह रहे हैं? कृष्ण भगवान आए?
कृष्ण भगवान आए अपने प्रद्युमन के पास आकर उसको मिले खुश ऐसा कुछ आता नहीं
आया ना यहाँ पर कि मिले उससे, यहाँ पर अपने गले लगा लिया।
नहीं? साथ तो लड़ाई किया ना युद्ध किया।
हाँ, लड़ाई करने के बाद वो तो झूठ मूठ के लड़ाई कर रहे थे ना, फिर जब नारद जी ने बता दिया ये तुम्हारा पुत्र ही है, तो फिर उनने आलिंगन किया। ऐसा तो उन्हें पता ही था ये तो श्री कृष्ण है और मैं इस तरह से जानबूझ के वो लेकर गए थे रुक्मणी को आकाश में, ठीक है ना। तो थोड़े से नटखट स्वभाव वाले दिखाए हैं।
हम्म, हम्म,
हाँ, तो सीधे सीधे नहीं मिले कि अरे मैं आपका पुत्र है ना, तो बहुत मतलब तरीके से पहले हरा के पिता को कि मैं कितना कुशल हो गया हूँ, है ना।
हम्म। इसको अफसोस नहीं हुआ कि मेरे बेटा अच्छा नहीं बना।
<laughs> हाँ सही है।
पता नहीं कुछ ऐसा लग रहा है जैसे उनको आ, मतलब जो वो दूसरी सतभामा थी उनसे थोड़े प्रॉब्लम मतलब उनके साथ अच्छा नहीं किया और अपनी माँ के साथ अच्छा किया तो कुछ मतलब पता नहीं क्यों उनके मन में ऐसा विचार आया।
अम, ऐसा तो नहीं है, ऐसा नहीं कि
जब वो इतना खा गए फिर वहां पे वॉमिट कर दिया खाना तो ये
हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, वो सब उनकी क्रीड़ा ही चल रही थी, ऐसा नहीं है। वो तो माता के साथ तो ऑफ कोर्स उन्हें ज्यादा एक्स्ट्रा लव था ही, राइट, कि आ, माता से मिले हैं तो अलग तरह का बिहेवियर है।
हम्म हम्म।
बाकी ऐसा नहीं है कि उनसे कोई द्वेष है सत्यभामा से, you know सत्यभामा ने तो कुछ भी नहीं किया उनका जो।
अच्छा। हाँ कुछ भी नहीं किया फिर मतलब इस तरह से कि उनका सारा खाना खा गए तो किसी के लिए नहीं।
नहीं नहीं नहीं, वो तो देखिए आप अभी रास्ते में पड़ गए, बलदेव उन्हें उठा रहे हैं फिर भी हिल नहीं पा रहे हैं, तो वो भी एक तरह का फन लविंग टाइप का बिहेवियर ही था, सबको परेशान कर रहे थे बेसिकली।
ठीक है ना?
हम्म।
तो उस तरह का है। तो इसको थोड़ा उसमें लीजिएगा कॉमेडी सेंस में। हम्म। ठीक, तो अब क्या है, अतनंतर गौतम गणधर ने कहा कि हे श्रेणिक, अब मैं आगम अनुसार क्रम से शंभ तथा सुभानु कुमार की मनोहर उत्पत्ति का वर्णन करता हूँ, तुम सुनो, है ना। शंभ अगर आपको याद हो, पिछले जो हम कहानी पढ़ रहे थे, जब हमने प्रद्युम्न के जन्म के बारे में पढ़ा था, है ना। राजा मधु का जीव तो प्रद्युम्न बन गया, है ना, और चंद्राभा जो थी रानी, उनका जीव कनकमाला बन गया, ठीक। तो उन्हीं के साथ एक था राजा कैटभ, जिसकी की पत्नी चंद्राभा थी, राइट। और उन्होंने भी दीक्षा लेकर और अपना स्वर्ग में चले गए थे, है ना। तो वो जीव जो है अब च्युत होकर वहां से स्वर्ग से च्युत होकर शंभ बनेगा। शंभ किसके गर्भ से होगा? रानी जामवती के, ठीक। ये सब चर्चा कहाँ पर पढ़ी थी हमने? जब नारद जी जो थे प्रद्युम्न के बारे में पूछने के लिए सीमंधर स्वामी के पास गए, ठीक है ना। तो अब उनकी उत्पत्ति का वर्णन करता हूं, तुम सुनो। राजा मधु का भाई कैटभ, जिसका पहले वर्णन आ चुका है, अच्युत स्वर्ग में देव हुआ था, ठीक। जब उसकी वहां की आयु समाप्त होने को आई, तब वह सत्यभामा के लिए पुत्र की इच्छा रखने वाले श्री कृष्ण के लिए एक सुंदर हार दे गया। मतलब कि आ, अभी यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं, जब उसकी वहां की आयु समाप्त होने को आई, है ना, तो पहले क्या था, वो अच्युत स्वर्ग में देव हुआ था। अच्युत स्वर्ग बेसिकली सोलहवां स्वर्ग, और वहां से पूर्ण होकर वह श्री कृष्ण के आ, अभी यहाँ पर जो बात करें सत्यभामा थी जो जामवती,
चारू चारू कैटभ कैटभ जो प्रद्युमन का भाई थोड़ी था कैटभ कैटभ तो उसकी वाइफ को लेके आया था प्रद्युमन।
नहीं नहीं नहीं, हाँ आ, बिल्कुल सही है। यहाँ पर भाई वर्ड यूज किया है, हो सकता है हमें पहले क्लियर नहीं किया गया हो कि वो भाई था, है ना, कि भाई की वाइफ को ले आया था, राइट।
अच्छा। अच्छा अच्छा ठीक है। ओके ओके।
या तो वो राजा कैटभ था, इतना है, और दोनों ने फिर दीक्षा ले ली थी, है ना, और दोनों ही मधु का जीव प्रद्युम्न बन गया था और कैटभ का जीव अब शंभ बनने वाला, करेक्ट, है ना।
हाँ हाँ हाँ। जामवत जामवती का लड़का बनेगा हाँ। ठीक है।
तो आगे देखते हैं यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं, थोड़ा समझ नहीं आया। वह सत्यभामा के लिए पुत्र की इच्छा रखने वाले श्री कृष्ण के लिए एक सुंदर हार दे आया। सायकाल के समय प्रद्युम्न के प्रयोग से सत्यभामा का रूप धारण कर रानी जामवती ने रानी जामवती ने कृष्ण के साथ उपभोग कर वह हार प्राप्त कर लिया।
पुण्य के उदय से उसी समय अखंड अभ्युदय को धारण करने वाला कैटभ का जीव स्वर्ग से च्युत हो जामवती के गर्भ में आ गया।
ये ऊपर लाइन कुछ समझ नहीं आई, कुछ कंफ्यूजिंग सी है।
हाँ, तो क्या समझ में आ रहा है कि प्रद्युम्न के पास विक्रिया रिद्धि थी, ठीक है? तो विक्रिया रिद्धि से क्योंकि श्री कृष्ण सत्यभामा की वेट कर रहे थे और प्रद्युम्न ने सत्यभामा का रूप बनाकर रानी जामवती को वहाँ भेज दिया, ठीक है?
ओ अच्छा, ठीक है।
और उनको वह हार प्राप्त हो गया, मतलब उनके गर्भ धारण हो गया, ठीक है?
हम्म हम्म, ठीक है, ठीक।
तो और गर्भ में कौन आ गया? कैटभ का जीव गर्भ में आ गया, ठीक। गर्भ धारण कर रानी जामवती अपने घर आ गई। तदनंतर सत्यभामा भी कृष्ण के पास पहुँची और काम के उदय को प्राप्त हो श्री कृष्ण के साथ रमण कर उसने भी स्वर्ग से च्युत किसी शिशु को गर्भ में धारण किया। अब ये नहीं बताया उस शिशु का कि उसका पूर्वभव क्या है या कौन है, बस एक नॉर्मल देव गति से कोई आया, देव उसके गर्भ में आ गया। तदनंतर दोनों रानियों का गर्भ बढ़ने लगा और जिस प्रकार चंद्रमाओं के बढ़ने पर समुद्रों को हर्ष बढ़ने लगता है, उसी प्रकार उन दोनों रानियों के गर्भ में बढ़ने पर माता पिता तथा कुटुंबी जनों का हर्ष बढ़ने लगा। तदनंतर नौ माह पूर्ण होने पर रानी जामवती ने शंभ नामक पुत्र को और रानी सत्यभामा ने सूर्य के समान देदीप्यमान सुभानु नाम के पुत्र को उत्पन्न किया। तो अब सत्यभामा के दो पुत्र हो गए, भानु और सुभानु, है ना? और रानी जामवती के शम और रुक्मणी के प्रद्युम्न, ठीक। इस अभ्युदय को प्राप्त प्रद्युम्न और शंभ से रुक्मणी तथा जामवती हर्ष को प्राप्त हुई। उधर भानु और सुभानु से सत्यभामा भी अत्यधिक हर्षित हुई। कृष्ण की अन्य स्त्रियों में भी यथा योग्य अनेक पुत्र उत्पन्न हुए, जो यादवों के हृदय को आनंद पहुँचाने वाले तथा सत्य पराक्रम और यश से अत्यधिक सुशोभित थे। सैकड़ों कुमारों से सेवित पराक्रमी शम समस्त क्रीड़ाओं में सुभानु को दबा देता था और उसे जीतकर सातिशय क्रीड़ा करता था। तो आप सोचिए कि शम खुद सोलहवें स्वर्ग का देव रह चुका है, है ना? कि पुण्य कितना होगा, कितने सागरों की बाईस सागर तक जिसने सिर्फ सुख ही सुख भोगा, है ना? हाँ सरोज जी, आपने हाथ रोज किया।
हाँ, ये ए, इसमें मतलब प्रद्युमन सत्यभामा से इतना अपोज में क्यों था तब तक? जामवती को भेज दिया उसने रूप चेंज।
<laughs> हाँ हाँ
दो तीन बार ऐसे बताया ना सत्यभामा के अपोज में ये।
हाँ, लेकिन ऐसा कुछ देखिए, अगेन रानी सत्यभामा को ऐसा कुछ नुकसान नहीं हुआ है, उसको जो चाहिए था पुत्र चेता मिल गया उसे।
पर वो जंब तो ज्यादा पराक्रमी बताया है, ये तो उसको वही ना।
हाँ, ये तो हमें लग रहा है कि उस समय उसी देव को आना था, अगर उसकी जगह सत्यभामा होती तो वो सत्यभामा के गर्भ में आ जाता, ऐसा नहीं, क्योंकि ये पहले ही बता रखा था कि रानी जामवती से होगा शंभ,
हाँ वो तो निमित्त था हाँ।
है ना? तो वो निमित्त हो गया कि इस तरह की विक्रिया से उनको सत्यभामा का रूप धारण करा दिया।
हाँ।
चाहते तो वो सिंपल भी हो सकता था।
हाँ ठीक थैंक यू.
अब और डिटेल तो अब जब हम डिटेल पढ़ेंगे तब पता चलेगा कि ऐसा क्यों किया होगा उन्होंने, है ना? हो सकता है जामवती ने रिक्वेस्ट की हो, कुछ भी हो सकता है।
और अगर जामवती जाती कृष्ण को तो कृष्ण नहीं करते क्या उनके साथ? वो?
हाँ वही ना, तो हो सकता है कुछ ऐसी बात हुई हो जिस वजह से उन्हें इस तरह की क्रिया करनी पड़ी या फिर उनको इसमें मजा आ रहा था, ठीक है ना? कृष्ण की अन्य स्त्रियों में भी यथा योग्य अनेक पुत्र उत्पन्न हुए जो यादवों के हृदय को आनंद देने वाले तथा सत्य पराक्रम और यश से अत्यधिक सुशोभित थे। सैकड़ों कुमारों से सेवित पराक्रमी शम समस्त क्रीड़ाओं में सु ये हमने पढ़ लिया था। रुक्मणी के भाई रुक्मी की एक वैदर्भी नाम की कन्या थी। रुक्मणी जो प्रद्युम्न की माता है, है ना, उनके भाई यानी प्रद्युम्न के मामा की एक वैदर्भी नाम की कन्या थी। रुक्मणी ने उसे प्रद्युम्न के लिए मांगा, परंतु रुक्मी ने पूर्व विरोध के कारण उसके लिए वह कन्या न दी, क्योंकि रुक्मी क्या चाहता था, शिशुपाल के साथ रुक्मणी का विवाह करना चाहता था और रुक्मणी कृष्ण के साथ आ गई, है ना, चली गई थी, तो इसलिए रुक्मी उनसे नाराज था। पूर्व विरोध के कारण उसके लिए कन्या न दी। यह सुन शंभ और प्रद्युम्न दोनों भील के वेश में गए और रुक्मी को पराजित कर बलपूर्वक उस कन्या को हर लाए। तदनंतर दूसरी लक्ष्मी के समान सुंदर उस कन्या को विवाह कर प्रद्युम्न द्वारिका नगर में उसे मनोहर भोगों से शीघ्र ही क्रीड़ा कराने लगा। शंभ जुआ खेलने में बहुत चतुर था। अब यहाँ पर किसकी चर्चा चलेगी? शंभ की क्रीड़ाओं की। कितना उसका भी सिमिलर काइंड ऑफ प्रद्युम्न के जैसा। एक दिन उसने सबके देखते देखते जुआ में सुभानु का सब धन जीत लिया और सब लोगों को बांट दिया। नाना प्रकार की बोली बोलने वाले पक्षियों की क्रीड़ा से शंभ ने सुभानु कुमार को जीत लिया। एक कृष्ण की सभा में दोनों कुमारों के बीच सुगंधी की परख में शास्त्रार्थ हो पड़ा, जिसमें शंभ ने सुभानु को पुनः हरा दिया। तो काइंड ऑफ कंटिन्यूअसली उन दोनों का आपस में कंपटीशन सा चलता रहा। एक बार उसने
कुछ स- च- सत्यभामा और उसके बच्चों से कुछ था ही इन लोगों को।
<laughs> हाँ सही है, हो सकता है पिछला कुछ भाव का ऐसा कुछ चलता रहा हो।
हाँ कुछ वो रहा होगा।
हम्म, सही है। एक बार उसने अग्नि में शुद्ध किए हुए दो दिव्य वस्त्र तथा दिव्य अलंकारों को प्राप्त कर राजा कृष्ण की सभा में सुभानु को जीत लिया। एक बार अपना बल दिखाकर उसने सुभानु सुभानु कुमार को ऐसा जीता कि कृष्ण महाराज उस पर एकदम प्रसन्न हो गए। कृष्ण ने उससे वर मांगने का आग्रह किया, जिससे एक माह का राज्य प्राप्त कर उसने बहुत विपरीत क्रियाएं की।
प्रणय कोप को धारण करने वाले कृष्ण ने उस दुराचारी शम को बहुत ताड़ना दी। एक दिन शम कुमार कन्या का रूप धारण कर रथ में सवार हो सत्यभामा की गोद में जा प्रविष्ट हुए। सत्यभामा ने समझा कि यह कन्या मेरे पुत्र सुभानु के लिए ही लाई गई है, इसलिए उसने सुभानु के साथ विवाह करा दिया। परंतु विवाह के बाद ही शम कुमार ने लोगों के देखते देखते अपना असली रूप प्रकट कर दिया। उसने एक ही रात्रि में सौ कन्याओं के साथ विवाह संबंधी मांगलिक स्नान कर अपनी माता जामवती को बहुत सुखी किया। इंद्र के समान कीर्ति को धारण करने वाले सत्यभामा आदि रानियों के सैकड़ों कुमार भी उस समय अनेक कन्याओं को विवाह कर इच्छा अनुसार क्रीड़ा करने लगे। एक दिन शंभ अपने मान्य पितामह वसुदेव के घर गया और प्रणाम कर क्रीड़ा पूर्वक इस प्रकार कहने लगा, हे पूज्य, आपने पृथ्वी पर बहुत समय तक क्लेश उठाते हुए भ्रमण किया, तब कहीं आप विद्याधरों की पूज्य एवं मनोहर कन्याएँ प्राप्त कर सके। परंतु मैंने घर बैठे बिना किसी क्लेश के एक ही रात्रि में सौ कन्याओं के साथ विवाह कर लिया। आप हम दोनों के अंतर को देखिए, है ना? थोड़ा सा हमें क्या लग रहा है अभी? मानी है है ना? शम तो है, मानी है, उसको घमंड हो रहा है। यह सुनकर वसुदेव ने कहा कि वत्स, तू बाण के समान दूसरे से, यानी प्रद्युम्न से प्रेरित हो चलता है, और फिर तेरी चाल भी तो कहाँ है, सिर्फ़ घर में। इसलिए हम दोनों में बहुत अंतर है। मैं विद्याधरों के नगर रूपी समुद्रों का मगर हूँ, मगर मतलब मगरमच्छ, और तू द्वारिका रूपी कूप का मेंढक है। फिर भी हे पंडित मन्य, तू अपने आप को मेरे समान मानता है। मैंने विद्याधरों के नगरों में जो कुछ अनुभव किया, देखा तथा सुना, वह अत्यंत मनोहारी है और दूसरों के लिए अतिशय दुर्लभ है। है ना? सभी को ध्यान होगा, वसुदेव की कहानी काफ़ी लंबे समय तक चली थी और बहुत सारी विद्याधर कन्याओं के साथ उनका विवाह हुआ, है ना? तो वो कह रहे हैं कि मैंने जो देखा वो उस experience को कंपेयर कर पाना बहुत मुश्किल है। वसुदेव के इस प्रकार कहने पर शंभ ने नमस्कार कर आदर पूर्वक उनसे कहा कि हे आर्य, मैं आपका वृतांत सुनना चाहता हूँ, कृपा कर कहिए। इसके उत्तर में वसुदेव ने कहा कि हे वत्स, तू आनंद भेरी बजवाकर समस्त यादवों को इसकी सूचना दे, मतलब कि सबको बुला ले ताकि मैं सबको एक साथ अपना चरित्र कह सकूँ। तदनंतर आनंद भेरी के बजवाने पर जब स्त्री पुत्र आदि सहित समस्त यादव एकत्रित हो गए, तब वसुदेव ने उनके लिए विस्तार पूर्वक अपना सब वृतांत कहा। उन्होंने लोकालोक के विभाग का वर्णन किया।
लोक अलोक के विभाग का वर्णन किया। तो वो सारा वृतांत सुना रहे हैं, तो उन्होंने जो कुछ भी समझा वो भी बता रहे हैं यहाँ पर, ठीक। तो लोकालोक तो पूरे लोक का वर्णन किया, हरिवंश की परंपरा का निरूपण किया, अपनी क्रीड़ाओं का कथन किया। सौर्यपुर के लोगों ने राजा समुद्र विजय से मेरी क्रीड़ाओं से होने वाली लोगों की विपरीत चेष्टाएं कही। तदनंतर मैं छल से सौर्यपुर से निकलकर बाहर चला गया, यह निरूपण किया, है ना, कि किस तरह से जब राजा ने उसको नजरबंद कर दिया था और बाद में उसे पता चला एक धाई माँ के थ्रू कि उसको तो नजरबंद किया है, तो वो अपना मरने का ड्रामा करके और निकल गए थे नगर से, है ना। इस प्रकार प्रद्युम्न और शंभ की उत्पत्ति तथा उनकी विभूति पर्यंत अपना मनुष्य तथा विद्याधरों से संबंध रखने वाला दिव्य चरित्र कह सुनाया। वसुदेव के अंतःपुर में जो विद्याधर स्त्रियां थी, वे सब उनका यह चरित्र सुन पूर्व वृतांत को स्मरण करती हुई अत्यंत हर्षित हुई। सभासद लोग, वृद्ध पुरुष, स्त्री, युवा, बालक, समस्त यदुवंशी इनके अंतःपुर पांडव द्वारा तत्पांडव तथा द्वारिका के अन्य लोग वसुदेव के उच्च चरित्र को सुनकर परम आश्चर्य को प्राप्त हुए, है ना। उस समय पांडव भी वहां पर आए हुए थे और शिवा आदि देवियां वसुदेव के इस कथा रूपी रस का पान कर संशय रहित हो उनकी प्रशंसा करने लगी। सुगंधित वस्त्रों को धारण करने वाले सब राजा यथा योग्य अपने अपने स्थानों पर चले गए और सबके अंतःपुर भी पहरेदारों से सुरक्षित हो अपने अपने स्थानों पर पहुंच गए। अनेक आश्चर्यों से युक्त वसुदेव की कथा फिर से ताजी हो गई और पुनः प्रतिदिन घर घर होने लगी। तदनंतर नमस्कार कर पूछने वाले राजा श्रेणी के लिए गौतम गणधर भगवान महावीर स्वामी की दिव्य ध्वनि के अनुसार कुछ कुमारों का इस प्रकार वर्णन करने लगे।
चारू एक बात बताओ, जो ये जंप जंप क्या दिखाया, जो ये वसुदेव के पास आया, तो इसका ये एक शम, हाँ ने पद्मनी ये शम, हाँ, तो इसका ये करेक्टर खराब नहीं दिखा दिया कि जो कृष्ण जी ने उसको फिर वो बहुत उसको वो किया कि उल्टा सीधा किया जब राज्य लिया तो एक महीने के लिए।
शम प्रद्युम्न शम आया, हाँ। शम आया, हाँ। हाँ, अ, अभी तो बालक ही है देखिए, है ना, अभी तो हुआ ही था वो थोड़े टाइम का और थोड़ा सा ही बड़ा है, तो इसलिए ऐसा नहीं है कि उसने बहुत कुछ गलत कर दिया। तो एक तरह से एज ए पिता उसने उनको सबक सिखाया, ठीक है।
हम्म। ठीक है, ठीक।
तो अभी ऐसा बहुत खराब चरित्र नहीं दिख रहा है, सिर्फ ये है कि
हाँ, अभी तक तो सारा अच्छा दिखा है उसकी चीज को छोड़ के।
हाँ, और मेनली ये है कि अच्छा तो होना ही है क्योंकि वो अच्युत स्वर्ग के देव रह चुके हैं, है ना।
ठीक। हाँ, वही वही।
तो इसलिए मन उनका खराब हो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वहां पर सभी शुक्ल लेश्या वाले देव होते हैं।
हम्म। नहीं है, हाँ।
ठीक है, तो बहुत भद्र परिणामी देव जो इतने समय तक रहे हो वो यहाँ आकर इस तरह का नहीं करेंगे।
ठीक है ठीक है thank you.
हालाँकि प्रद्युम्न में भी परेशान कर रहा है, है ना, तो दोनों थोड़े बालक क्रीड़ा है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
आपको याद होगा कृष्ण जी भी ने भी बहुत गोपिकाओं को तंग किया था, है ना, ऐसा ही सिमिलर।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम्म ठीक, तो अब ये कुछ कुमारों का वर्णन कर रहे हैं।
हम्म।
कुछ कुमार में सभी आ जाएँगे। इवन जैसे राजा समुद्र विजय हो गए तो उनके दस भाई हैं, तो दसों भाइयों के कौन-कौन से पुत्र थे, तो उस तरह की डिटेल अभी हमें जानने मिलेगी। धर, गुणधर, युक्तिक, दुर्धर, सागर और चंद्र, ये राजा उग्रसेन के पुत्र थे। आ, याद हो ना हमें, हमने जब पढ़ा था अंधक वृष्टि और भोजक वृष्णि, है ना, दो भाई थे, उनमें से अंधन अंधक वृष्णि के तो दस पुत्र हो गए थे और जो भोजक वृष्टि था, वृष्णि था, उसके तीन पुत्र थे। ठीक, तो उन सब के नाम बता रहे किसमें किसके पुत्र कितने थे। तो ये उग्रसेन राजा के पुत्र थे। महासेन, शिवी, स्वस्थ, विशद और अनंत मित्र ये उग्रसेन के चाचा राजा शांतन के पुत्र थे। इनमें महासेन से सुषेण, विश्वमित्र के हृदिक, शिवी के सत्यक, हृदिक के कृतिधर्मा और दृढ़धर्मा, सत्यक के वज्रधर्मा और वज्रधर्मा के असंग नाम का पुत्र हुआ। राजा समुद्र विजय के महानेमी, सत्यनेमी, दृढ़नेमी, ये किन के नाम बता रहे हैं? देखिए आप, समुद्र विजय जो नेमीनाथ भगवान के पिता, तो इसका मतलब क्या है कि नेमीनाथ भगवान के और भी जो सगे भाई थे, राइट, उनके नाम। हम्म, पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जब हम तीर्थंकर के बारे में पढ़ते हैं तो वो तीर्थंकर अकेले ही पुत्र होते हैं, ऐसा कुछ दिमाग में आ रहा है, या ऐसा कुछ सुना है कि उनके बहन नहीं होती, अकेले होते हैं, बेटी नहीं होती तीर्थंकर के माता पिता के,
हाँ ऐसे ही होता है स- चारू जी
है ना,
हाँ
तीर्थंकर के भाई बहन नहीं होते हैं।
पुत्री नहीं होती, पुत्री
नहीं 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 अकेले ही होते हैं वो।
है ना, ऐसा ही है।
वो।
तो यहाँ पर इतने सारे नाम दिए हैं तो हो सकता है कि वो दूसरी रानियों से हो, है ना। तो यहाँ पर राजा का नाम सेम है लेकिन रानी अलग हो सकती है, ठीक है ना।
एक मिनट, भगवान महावीर के भी तो एक भाई थे।
भगवान महावीर के भाई का नहीं, नहीं कोई जानकारी नहीं है, वो अकेले ही दिखाए हैं।
नहीं नहीं महावीर भगवान तो अकेले थे।
हाँ हाँ,
अकेले ही थे।
नहीं उसमें ऐसा है कि श्वेतांबर पंथ में ऐसा बोलते हैं कि उनकी उनको भाई और बहन दोनों थी एक एक।
अच्छा अच्छा, ठीक,
भाई का तो मालूम है क्योंकि कहते हैं जब पहले उन्होंने अपने माता पिता से वो मांगी थी आज्ञा वन में जाने के लिए, तो उन्होंने कहा कि नहीं हम बूढ़े हैं तो हमारे जीते जी नहीं जाओ।
फिर मैंने जो बच्चों की कहानियां होती ना उस तरह के उसमें ये कहानी मतलब पढ़ा था।
हाँ हाँ।
फिर माता पिता के मरने के बाद उन्होंने भाई से कहा कि, तो उन्होंने कहा था कि हम मैंने अभी अभी उनको खोया है तो मुझे थोड़ा संभल जाने दो, उसके बाद तुम मतलब
हाँ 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 ठीक है, समथिंग लाइक दैट पढ़ा है कि अ, जो तीर्थंकर होते हैं वो अकेले ही होते हैं, है ना।
भाई का जिक्र।
लेकिन फिर भी हो सकता है यहाँ पर कि वो दूसरी पत्नी के जो पुत्र हैं उनके भी नाम एक साथ यहाँ पर दिए हों, ठीक है। और आदि वर्ड यूज किया तो डेफिनेटली ये मोर देन वन रानी की बात कर रहे हैं। तो राजा समुद्र विजय के महानेमी, सत्यनेमी, दृढ़नेमी, भगवान अरिष्ट नेमी, सुनेमी, जयसेन, महीजय, सुफल्गु, तेजसेन, मय, मेघ, शिवनंद, चित्रक और गौतम आदि अनेक पुत्र हुए। अक्षोभ्य के अपने वचनों से समुद्र को क्षुभित करने वाला उद्धव, अम्बोधि, जलधि, वामदेव और दृढ़व्रत ये पांच पुत्र प्रसिद्ध थे। स्तमित सागर के उर्मिमान, वसुमान, वीर और पाताल स्थिर ये चार पुत्र उत्पन्न हुए थे। राजा विद्युत प्रभ, माल्यवान और गंधमान मादन ये तीन हिमवत के पुत्र थे तथा ये तीनों ही सत्यव्रत और पराक्रम से युक्त थे। निष्कंप, अकंपन, वली, युगंत, केशरीन और बुद्धिमान अम्बुश के ये छह पुत्र विजय के प्रसिद्ध थे। महेंद्र, मलय, सह्य, गिरी, शैल, नग और अचल सार्थक नामों को धारण करने वाले ये सात पुत्र अचल के थे। वासुकी, धनंजय, करकोटक, शतमुख और विश्वरूप ये पांच पुत्र धरण के थे। दुष्पुर, दुर्मुख, दुर्दर्श और दुर्धर चतुर क्रियाओं को धारण करने वाले ये चार पुत्र पूर्ण के थे। चंद्र, शशांक, चंद्राभ, शशिन, सोम और अमृत प्रभ चंद्रमा के समान निर्मल कांति को धारण करने वाले ये छह पुत्र अभिचंद्र के थे और वसुदेव के महाबलवान अनेक पुत्र थे। हे श्रेणिक, मैं यहाँ उनके भी कुछ नाम कहता हूँ, सो सुन। वसुदेव की तो बहुत सारी रानियां थी, है ना। वसुदेव की विजय सेना रानी से अक्रूर और क्रूर नाम के दो पुत्र हुए थे। श्यामा नामक रानी से ज्वलन और अग्निवेग ये दो पुत्र उत्पन्न हुए थे। गंधर्व सेना से वायुवेग, अमित गति और महेंद्र गति के ये तीन पुत्र हुए थे। ये तीनों पुत्र ऐसे जान पड़ते थे मानो तीनों लोक ही हों। मंत्री की पुत्री पद्मावती से दारू, वृद्धार्थ और दारुक ये तीन पुत्र हुए। नील यशा के सिंह और मतंगज ये दो धीर वीर पुत्र थे। सोमश्री के नारद और मरुदेव ये दो पुत्र थे। मित्रश्री से सुमित्र, कपिला से कपिल और पद्मावती से पद्म तथा पद्मक ये दो पुत्र हुए थे। अश्वसेना से अश्वसेन, पौंड्रा से पौंड्र और रत्नवती से रत्नगर्भ तथा सुगर्भ ये दो पुत्र हुए थे। सोमदत्त की पुत्री से चंद्रकांत और शशिप्रभ तथा वेगवती से वेगवान और वायुवेग ये दो पुत्र हुए थे।
दृढ़ मुष्टि, अनावृष्टि और हिम मुष्टि ये तीन पुत्र मदन वेगा से उत्पन्न हुए थे। ये तीनों ही पुत्र कामदेव की उपमा को प्राप्त थे। बंधुषेण और सिंहसेन ये बंधुमती के पुत्र थे तथा शीलायुध प्रियंग सुंदरी का पुत्र था। रानी प्रभावती से गंधार और पिंगल ये दो तथा रानी जरात से जरत कुमार और वाहलीक ये दो पुत्र हुए थे। अवंती से सुमुख, दुर्मुख और महारथ, रोहिणी से बलदेव, सारण और विदुरथ, बालचंद्रा से वज्रद्रंष्ट और अमित प्रभा और देवकी से कृष्ण पुत्र हुए थे। इस प्रकार वसुदेव के पुत्रों का वर्णन किया है ना। ये नाम थोड़े बहुत याद रहे होंगे उनकी पत्नियों के, है ना, सबकी कहानियां हमने पढ़ी थी। उन मुंड, निषद, प्रकृति द्युति, चारुदत्त, ध्रुव, पीठ, शक्रंदमन, श्रीध्वज, नंदन, धीमान, दशरथ, देवनंद, विद्रुम, शंतनु, पृथु, शतधनु, नरदेव, महाधनु और रोम शैत्य को आदि लेकर बलदेव के अनेक पुत्र थे। भानु, सुभानु, भीम, महाभानु, सुभानुक, बृहद्रथ, अग्निशिख, विष्णुंजय, अकंपन, महासेन, धीर, गंभीर, उदधि, गौतम, वसुधर्मा, प्रसेनजीत, सूर्य, चंद्रवर्मा, चारु कृष्ण, सुचारु, देवदत्त, भरत, शंख, प्रद्युम्न तथा शंभ आदि कृष्ण के पुत्र थे। तो सारी रानियों का एक्चुअली लेकर चल रहे हैं ना। तो यहाँ पर जो हमें अभी डाउट हुआ था समुद्र विजय का, तो उन रानी के बस वो एक ही पुत्र थे, ठीक। ये सभी पुत्र शस्त्र अस्त्र तथा शास्त्र में निपुण और युद्ध में कुशल थे। उन यशस्वी यादवों के पुत्र और पौत्र, बुआ के लड़के तथा भांजे भी हजारों की संख्या में थे। इस प्रकार सब मिलाकर महाप्रतापी तथा कामदेव के समान सुंदर रूप को धारण करने वाले साढ़े तीन करोड़ कुमार यादव जो थे, क्रीड़ा के प्रेमी हो निरंतर क्रीड़ा करते रहते थे। और कहाँ पर क्रीड़ा करते थे? सब के सब द्वारिका नगरी में, ठीक। निरंतर रथ तथा हाथियों पर सवार हो बाहर निकलते तथा भीतर प्रवेश करते हुए नाना वेशों के धारक, प्रबल पराक्रमी और नगरवासी प्रजा को आनंद उत्पन्न करने वाले इन वीर कुमारों से युक्त द्वारावती या द्वारिका नगरी उस समय भवनवासी देवों से युक्त पातालपुरी के समान सुशोभित हो रही थी। गौतम स्वामी कहते हैं कि प्रायः स्वर्ग से च्युत होकर आए हुए तथा जिनेन्द्र प्रणीत मार्ग का अनुसरण करने वाले करने से सातिशय पुण्य का संचय करने वाले इन प्रशंसनीय उत्तम यदु कुमारों के इस कहे जाने वाले चरित्र को जो बुद्धिमान मनुष्य एकाग्रचित्त होकर सुनते हैं तथा श्रद्धान करते हैं, वे समस्त रोगों को दूर कर कौमार और यौवन अवस्था का उपभोग करते हैं, यानी उनकी वृद्धावस्था छूट जाती है।
है ना, एंटी एजिंग जिसे कहते हैं ना। तो अगर हम ये कहानी, इनकी कहानी ध्यान से पढ़ते हैं तो अंदर में इस तरह के भाव होने से या उस तरह के केमिकल रिलीज होने से जो भी है, यौवन अवस्था का उपभोग लंबे समय तक चलता है।
तो इस पर थोड़ा सा अ, मतलब समझ में नहीं आ रहा कि हम लोगों को छेड़खानी करते रहें और मतलब हम कहें ये तो हम बड़ा मजाक कर रहे हैं, डजेंट मैटर कि अगले को परेशानी हो रही है, तो ऐसा व्यवहार कहाँ का अच्छा व्यवहार।
हम्म। हम्म। हाँ, नहीं, एक्चुअली ये अच्छा नहीं होता है, क्योंकि अगर हमारे व्यवहार से किसी को तकलीफ हो रही है, ठीक है, चाहे वो मजाक में है, ये एक कषाय के वशीभूत ही होता है। हास्य कषाय होती है ना, नौ कषाय में, तो उसी के कारण हम इस तरह का बिहेव करते हैं बिना इस चीज का ध्यान रखे कि अ, दूसरे को उससे तकलीफ हो रहा है, जिसे कहते हैं व्यंग, व्यंग की भाषा यूज करना, है ना। तो अपने को तो लगता है कि हम मजाक कर रहे हैं, जो सार्काज्म यूज करना, मजाक, व्यंग शैली का यूज करना, है ना।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
इवन हास्य शैली में बहुत सब लोग कुछ कुछ कह जाते हैं, है ना। तो वो अच्छी, अब जो जिन्हें आत्मकल्याण की परवाह है वो इस तरह की बात नहीं करते। तो क्योंकि यहाँ पर उन्हें बहुत बालक दिखाया है, है ना, तो बालक के रूप में उस तरह की हरकत करना मोस्टली बच्चे करते हैं, नॉट लाइक कि नेमी कुमार जो हमने दिखाए, राइट, वो बहुत गंभीर थे, तो वो इस तरह की हरकत नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो ये अपनी अपनी पर्सनालिटी हो जाती है, और ऐसा नहीं है कि पर्सनालिटी है तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ।
तो हम किसी, हमारी वजह से किसी को भी तकलीफ अगर हो रही है तो उसमें कर्म
नहीं, और उसका फल इतना अच्छा है कि आप निरोगी रहोगे, आपको बुढ़ापा नहीं आएगा, ये तो बहुत अच्छी बात।
आ, नहीं, ऐसा नहीं है कि उसकी क्रीड़ा, क्रीड़ाएं पढ़ने में हमें पुण्य का बंध हो रहा है। यहाँ पर क्या है, यदुवंशी, यदुवंश में वासुदेव भी आ गए, प्रद्युम्न, शम सब आ गए, कृष्ण भी आ गए, सब आ गए ना। तो सभी का ऐसा नहीं है यहाँ पर सिर्फ कि प्रद्युम्न और शम की क्रिया है। और अभी तो हम उनके बालक का वर्णन पढ़ रहे हैं, जब वो और अच्छे काम करेंगे, है ना, तो भी मैटर करता है। और श्री कृष्ण के बारे में अभी हमने जब जितना भी जाना, वो सिर्फ ये कह लीजिए कि आ, कथा के रूप में हम उनके ये देख रहे हैं कि उनकी रानियों के बारे में पढ़ रहे हैं बस, है ना। अभी उन्होंने रियल कहाँ पर अच्छी बातें की, क्यों उन्होंने तीर्थंकर प्रकृति का बंद कर लिया, राइट, वो सारी बातें अभी यहाँ पर नहीं आई हैं, ठीक है ना।
हम्म, ठीक है, ठीक।
हाँ ठीक है, तो अभी नया चैप्टर नहीं शुरू करते। यहाँ पर नया चैप्टर में यहाँ पर क्या दिखाएंगे हमें, यो जो यशोदा की पुत्री हुई थी, नहीं, जो देवकी की पुत्री हुई थी ना, कृष्ण की बहन, उनके बारे में थोड़ा सा बताया जाएगा।
ठीक है, और किसी को कुछ इसमें?
ये इंटरेस्टिंग होगा ना कि कृष्ण जी ने वो तीर्थंकर बंद कैसे बना उनका।
हाँ।
ये इंटरेस्टिंग होगा।
हाँ हाँ बिल्कुल है। अभी
इतने सारे नाम बताए इन शॉर्ट में अपन ने क्या पढ़ा मतलब आज?
आ, आज हमने देखिए यहाँ पर है ना कि पहले हमने जामवती और के शंभ और सत्यभामा के सुभानु के बारे में पढ़ा है ना, उन दोनों के पुत्र की उत्पत्ति हुई। फिर सुभानु और शंभ की लीलाएँ सबका मन मोहती थी और इस प्रसंग में वसुदेव ने अपनी पूर्व कथा कही और फिर यदुवंशी के कुमारों का वर्णन, ठीक है ना। और फिर उससे पहले थोड़ा सा हमने प्रद्युम्न जब वहाँ पहुँचे थे और किस तरह से वो अपनी माता से मिले वो भी देखा था, करेक्ट। हाँ, तो अगले उसमें चैप्टर में ये बहुत इंटरेस्टिंग आएगा कि किस तरह से दुर्गा जी जो है, नाम सुना होगा सबने, तो उनका कैसे क्रिएशन हुआ, ठीक है ना, तो वो चीज अपन देखेंगे। और फिर उसके बाद जरासंध को मारने का प्रकरण शुरू होगा। चलिए नहीं रखते हैं आज के लिए। JinVaani स्तुति। जावाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, सोवाणी मस्तक धरो सदा देत दो। हे JinVaani भारती तो ही जपो दिन रैन, जो तेरा शरणा गए सो पावे सुख चैन। नौ वर्ण मकर में सभी को जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र सभी को।
जय जिनेन्द्र चारू जी सभी को।